हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स बीएससी। अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इसमें आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं 3D के अंदर नया टॉपिक है Sphere. इसमें Sphere की जो इक्वेशंस होती है और उसकी अलग अलग फॉर्म आज मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। और इसमें ये जो क्लासेस है यहाँ पर मैं already 2D and conic section and polar form of conic and मैंने प्लेन के बारे में काफ़ी सारा डिस्कस किया, तो वो आप यहाँ पे आई टेप पे या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें देखिए Sphere होता क्या है और कैसे हम यहाँ पे इसके इक्वेशंस को अलग अलग फॉर्म में लिखते हैं और उस पर बेस्ड मैं आपके सामने कुछ क्वेश्चंस बताने वाला हूँ। सो स्टूडेंट, सबसे पहले बात करेंगे डेफिनेशन ऑफ Sphere क्या होता है। The locus of point in space which remain at a constant distance from a fixed point is a called sphere. सुन, अगर हमारे पास स्पेस में कोई पॉइंट है और उस पॉइंट से हमारे पास एक फिक्स डिस्टेंस के साथ जो हमारे पास लोकस बनता है या कर्व बनता है वो हमारे पास क्या होता है, एक Sphere को रिप्रेजेंट करता है। इसमें Sphere को हम इस तरह से यहाँ पे डायग्रामेटिक डायग्रामेटिकली समझ सकते हैं। ये इसकी रेडियस होती है, मान लीजिए P point X Y Z है, तो हर जो पॉइंट है जो इससे इक्वल डिस्टेंस पे एक पॉइंट से फिक्स पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे रहता है तो उसको जो शेप बनता है वो हमारे पास क्या होता है, हमारे पास Sphere होता है। The equation of sphere whose centre is A B C. अगर हमारे पास कोई भी Sphere दे रखा है जिसका सेंटर ए बी सी है और रेडियस आर है तो उसकी जो इक्वेशन होती है वो हमारे पास क्या होती है, एक्स माइनस ए का whole square plus y minus B का whole square plus z minus C का whole square is equal to R square. अगर हम बात करें यहाँ पे, अगर z को जीरो कर दें यहाँ पे तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, सर्कल बन जाएगा, राइट। सर्कल और Sphere में सिर्फ यही फर्क है यहाँ पे कि यहाँ पे z एक्सिस भी हमारे पास आ जाता है। क्लियर है। बात करेंगे इसको एक और फॉर्म के बारे में कि आ, मतलब स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ इक्वेशन में अगर हमारे पास सेंटर किसी का जीरो दे रखा है, राइट, तो उस वाले केस में हमारे पास जो Sphere की इक्वेशन होगी वो क्या होगी, x square plus y square plus z square is equal to a square. क्योंकि हमारे पास यहाँ जो ए बी सी आएगा, हमारे पास जो ए बी सी आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, जीरो जीरो हो जाएगा, मतलब ये A B C zero zero हो जाएगा। तो इक्वेशन हमारे पास क्या हो जाएगी, x square plus y square plus z square is equal to r square हो जाएगी। इसमें एग्जांपल दे रखा है, the equation of sphere whose centre is one one two and radius is four. तो इसमें वन वन टू उसका सेंटर दे रखा है तो ये आ जाएगा एक्स माइनस वन का whole square plus y minus one का whole square plus z minus two का whole square is equal to r square. R हमारे पास फोर है तो फोर का जो स्क्वायर होगा वो हमारे पास क्या आएगा, सिक्सटीन, तो इसको फोर स्क्वायर करके लिख दिया। तो यार ये हमारे पास क्या आ जाएगी, इसकी Sphere की इक्वेशन हो जाएगी। सो हमारे पास जो Sphere की जनरल फॉर्म होती है वो ये हमारे पास होती है, x square plus y square plus z square two u x plus two v y plus two w z plus d is equal to zero. इसमें यहाँ पे हमारे पास जो एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट है ना, एक्स के कोफिशिएंट का आधा और माइनस, वाई के कोफिशिएंट का आधा और माइनस, मतलब हाफ और माइनस, एंड जेड के कोफिशिएंट का आधा और माइनस, ये हमारे पास क्या होता है, इसका सेंटर होता है ना। देखो इसका आधा करेंगे और माइनस करेंगे तो माइनस यू आएगा, इसको आधा और माइनस करेंगे तो ये आएगा, राइट। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका सेंटर के कोऑर्डिनेट हो जाते हैं। और इसका जो रेडियस होता है वो क्या होता है, सुन अंडर रूट ऑफ इसका स्क्वायर, उसका स्क्वायर एंड उसका स्क्वायर माइनस डी, है ना, ये आ जाएगा। क्लियर है, मतलब u square plus v square plus w square minus d. एक एग्जांपल लेता हूँ सुन, और एग्जांपल देखिए आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लीजिए x square plus y square plus z square plus six x plus eight y minus का टेन जेड प्लस का इलेवन इज इक्वल टू जीरो। और आपसे पूछे इसका सेंटर क्या होगा, तो सुन इसका सेंटर कैसे निकालते हैं हम लोग, एक्स के कोफिशिएंट का आधा तो माइनस का थ्री, वाई के कोफिशिएंट का आधा और माइनस, जेड के कोफिशिएंट का आधा तो माइनस फाइव और माइनस करेंगे तो प्लस फाइव हो जाएगा, राइट। तो ये हमारे पास सेंटर आ जाएगा। अगर हम इसकी बात करें रेडियस की तो सुन क्या आएगा, इसका स्क्वायर नौ, इसका स्क्वायर सोलह, इसका स्क्वायर पच्चीस, माइनस का ये आएगा, है ना, डी। तो डी हमारे पास कितना है, इलेवन, तो माइनस कर देंगे, राइट। इसको सॉल्व करेंगे तो हम जानते हैं इसकी वैल्यू हमारे पास क्या होगी, पचास माइनस ग्यारह, that is root thirty nine is the answer, right. तो इस तरह से हम यहाँ पे सेंटर एंड रेडियस को बहुत इजीली निकाल सकते हैं। क्लियर है, ये बहुत सिंपल सी चीज़ है जो हम लोग सर्कल में करते हैं, वो कोई कहानी, ऐसा क्वेश्चन मैंने यहाँ भी दे रखा है। तो समझाते हैं इसका हमारे पास यू वी डब्ल्यू लेंगे ना, आप ऐसे भी कर सकते हो, राइट, यू वी डब्ल्यू लो फिर माइनस माइनस करके लिखो, राइट, बात बराबर ही है ना। वैसे आप ऐसे भी इसको कर सकते हैं ना। यहाँ पे डी जो होगा वो हमारे पास इलेवन इधर आएगा तो माइनस इलेवन होगा, ध्यान देने की जरूरत है। क्लियर है ना, बस इस तरह से हम यहाँ पे इसका निकालते हैं। अब इसमें इसकी एक डायमीटर फॉर्म होती है कि अगर हमारे पास कोई भी सर्कल दे रखा है, उसके दो पॉइंट दे रखे हैं, राइट, है ना, और ये इसके डायमीटर के एंड पॉइंट है, राइट, ये पॉइंट दे रखा है और ये पॉइंट दे रखा है, तो भी हम इसकी इक्वेशन निकाल सकते हैं। इसकी इक्वेशन जो होती है हमारे पास क्या होती है, मान लीजिए ये हमारे पास है x one y one z one, और इसमें ये हमारे पास है x two y two z two, तो इसमें हमारे पास यहाँ पे इसकी इक्वेशन होती है x minus x one into x minus x two plus y minus y one into y minus y two, है ना, plus z minus z one into z minus z two, right. तो इसमें ये हमारे पास क्या होती है, इसकी सर्कल की इक्वेशन होती है। अगर हमारे पास यहाँ पे दो एंड पॉइंट दे रखे हैं डायमीटर के, तो राइट, इस तरह से हम इसको यहाँ पे लिख सकते हैं। एग्जांपल दे रखा है इसमें यहाँ पे आपके पास कि one one two and zero one two दे रखा है, तो आपको इसकी क्या निकले लिखनी है, Sphere की इक्वेशन लिखनी है, इसके डायमीटर के एंड पॉइंट्स दे रखे हैं। तो इसमें क्या होगा, x minus one into x minus zero, right, है ना, ये एंड ये, क्लियर है। फिर प्लस क्या आएगा सुन, y minus one into y minus one, right. फिर नेक्स्ट क्या आएगा सुन, z minus two into z minus two हो जाएगा, right, is equal to zero. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो सुनिए आएगा x into x minus one, है ना, प्लस ये आएगा y माइनस वन का होल स्क्वायर, प्लस ये आएगा हमारे पास z माइनस टू का होल स्क्वायर, राइट। और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास इसके Sphere की इक्वेशन आ जाएगी। इस तरह से हम इसको बहुत इजीली यहाँ पे समझ सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्या दे रखा है, equation of the sphere through four non coplanar point, है ना। अगर हमारे पास चार नॉन कोप्लेनर पॉइंट दे रखे हैं, उससे पास होने वाले Sphere की इक्वेशन कैसे निकालते हैं। नॉर्मली हमारे पास जो Sphere की इक्वेशन होती है वो ये होती है इसमें चार अननोन होते हैं, एक तो u होता है, एक v होता है, एक w होता है और एक d होता है, राइट। तो चार अननोन की वैल्यू के लिए हमारे पास चार इक्वेशन होनी चाहिए u v w d में, राइट। तो हम एक पॉइंट रखेंगे तो एक इक्वेशन मिलेगी, दूसरा पॉइंट रखेंगे, क्योंकि ये चारों पॉइंट अगर Sphere पे पास हो रहे हैं तो Sphere की इक्वेशन को क्या करेंगे, सेटिस्फाई करेंगे। सेटिस्फाई करेंगे तो u v w d में चार इक्वेशन मिलेगी। इन चारों को सॉल्व करके u v w और d की वैल्यू निकालेंगे, वो वैल्यू उठा के रख देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा, राइट। तो इस तरह से करते हैं। जैसे हमारे पास ये क्वेश्चन दे रखा है ना, find the equation of the sphere passing through the four points, right. तो हम जानते हैं let the equation of sphere, मैं इसको लेता हूँ ना, सुन क्या करेंगे, लेट Equation Of Sphere, है ना, हमारे पास Sphere Sphere की इक्वेशन ले ली, x square plus y square plus z square plus two u x plus two v y plus two w z plus d is equal to zero. अब हम जानते हैं चूंकि जीरो जीरो से पास करेंगे तो सबसे पहले eight zero comma zero comma zero, जब जीरो जीरो रखेंगे तो ये सब जीरो हो जाएगा, सिर्फ डी बचेगा, तो डी की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, जीरो, क्योंकि ये भी जीरो ये भी जीरो, सब जीरो हो जाएगा, राइट। तो डी जीरो हो जाएगा। अब हम बात करेंगे at zero comma one comma minus one, जैसे इसको रखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, ये रखेंगे तो वन माइनस वन का स्क्वायर भी वन है ना, ये तो जीरो हो जाएगा। इसमें यहाँ पे हमारे पास वन आएगा तो ये टू वी हो जाएगा, राइट। यहाँ रखेंगे तो माइनस का टू डब्ल्यू और डी तो वैसे भी जीरो हो गया, क्लियर है। तो सुन यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, सुन v minus w is equal to minus का टू, है ना, ये टू उधर लेके जाइए, है ना। इसी टाइप से हम बात करेंगे at minus one comma two comma zero, जैसे इससे पास कराएंगे हम तो सुन जहाँ पर भी एक्स वहाँ पे वन रखेंगे, ये आएगा हमारे पास फोर, टू का स्क्वायर, जेड तो जीरो हो रहा है, इसमें यहाँ रखेंगे तो ये माइनस का टू you plus का फोर we है ना, बाकी तो सब जीरो हो जाएगा, है ना। तो सुनिए अभी हमारे पास इक्वेशन मिल जाएगी, क्या होगी सुनिए यहाँ पे टू you minus का four v is equal to five, तो एक इक्वेशन हमारे पास ये मिल जाएगी, एक ये मिल गई, है ना। नाउ एट हम क्या करेंगे अभी नेक्स्ट यहाँ पे वन कोमा टू कोमा थ्री से पास करा दो, राइट, वन कोमा टू से करेंगे तो सुनिए आएगा हमारे पास, इसको पास कराएंगे तो सुन one plus four plus nine plus two u plus, सुनिए रखेंगे तो ये आएगा हमारे पास फोर वी प्लस, सुन डब्ल्यू रखेंगे तो सिक्स डब्ल्यू, है ना, प्लस का डी, डी तो जीरो है तो ये तो इज इक्वल टू जीरो हो जाएगा, राइट। तो इसको सॉल्व करेंगे तो सुनिए आएगा two u plus four v plus six w is equal to no और दिस, तो माइनस का फोर्टीन हो जाएगा, राइट। अब ये हमारे पास तीन इक्वेशन हो गए, सुन ये ये ये, इन तीनों इक्वेशन को यहाँ पे क्या करना है आपको सॉल्व करना है, एंड सॉल्व करके यहाँ पे यू वी डब्ल्यू की वैल्यू निकालेंगे, ये यू वी डब्ल्यू और डी की वैल्यू उठा रखेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा, राइट। तो देखो कैसे इसको करेंगे हम यहाँ पे, तो सुन मैंने यहाँ पे सॉल्व करके बता रखा है आपको, है ना। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे ये वैल्यूज आएंगी, है ना, मतलब एक्चुअली मैंने इसको आगे अगले इस पर सॉल्व करके बताया, तो वी की वैल्यू हमारे पास ये आ रही है, डब्ल्यू की वैल्यू ये आ रही है, यू की वैल्यू आ रही है, ये सब वैल्यू को उठा के रखेंगे तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, सुन सॉरी हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये Sphere की इक्वेशन आएगी, राइट। तो इस तरह से हम इसको बहुत इजीली यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैं करके बताता हूँ। सो सुन क्वेश्चन देखिए, find the equation of the sphere passing through this four points, right. तो हम क्या करेंगे, सुन let the equation of sphere is, let equation of sphere is, क्या है हमारे पास, x square plus y square plus z square plus two u x plus two v y plus two w z plus d is equal to zero. सबसे पहले बात करेंगे at zero zero, right, at zero zero zero, तो इसमें जीरो जीरो से इसको पास करेंगे तो डी हमारे पास जीरो आ जाएगा, राइट। फिर हम बात करेंगे at a comma zero comma zero, तो हम जानते हैं यहाँ पे एक्स की जगह ए स्क्वायर आएगा, बाकी सब जीरो हो जाएगा, प्लस ये आएगा टू यू ए, भाई साहब बाकी तो सब हमारे पास जीरो हो जाएगा, राइट। तो हम जानते हैं यहाँ पे कि हमारे पास यू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सुनिए स्क्वायर उधर गया, टू ए से डिवाइड होगा तो माइनस का ए बाई टू, राइट। इसी टाइप से हम बात करेंगे सुन जीरो बी जीरो, जब इसको करेंगे तो ये आएगा b square plus two v b is equal to zero. इसमें यहाँ से वी की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, इसमें माइनस का बी बाई टू हो जाएगा। And at zero comma zero comma c इसको पास कराएंगे तो इसमें ये आएगा c square plus two w c is equal to zero, और यहाँ से डब्ल्यू की वैल्यू क्या आएगी, माइनस का सी बाई टू, राइट। तो इसमें हमारे पास ये आ गया, ये आ गया, ये आ गया, ये आ गया, ये सब वैल्यू उठा के रख दीजिए तो हमारे पास इक्वेशन क्या आएगी, x square plus y square plus z square. इसमें जब माइनस का ए बाई टू रखेंगे तो टू से टू कैंसिल, तो माइनस का ए एक्स, ये रखेंगे तो माइनस का बी वाई माइनस का c z is equal to zero. इसमें ये कंसेप्ट आगे यूज आने वाला है, मैं आगे आपको सामने क्वेश्चन बताऊंगा। जब हमारे पास इस टाइप के तीन पॉइंट चार पॉइंट दे रखे होंगे तो हम क्या करेंगे, जो भी पॉइंट हमारे पास एक्स कोऑर्डिनेट वाला होगा वो एक्स के साथ आएगा, वाई वाला वाई के साथ आएगा, जेड वाला जेड के साथ आएगा, आगे माइनस आ जाएगा और जीरो जीरो तो डी जीरो हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से हम आगे भी काम कर, ऐसा क्वेश्चन एक कराऊंगा मैं आपको, तो उसमें आपको याद रखना है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the equation of the sphere having its centre on the line this and this and passing through the point this and this. तो सुनिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ध्यान दीजिए। ये हमारे पास एक Sphere दे रखा है, क्लियर है, और इसका जो सेंटर है, मान लीजिए इसका सेंटर हमारे पास दे रखा है माइनस का you minus का we and minus का डब्ल्यू, राइट। और इस सेंटर से दो लाइन पास हो रही है, एक लाइन ये पास हो रही है, एक लाइन ये पास हो रही है, राइट, है ना। तो एक लाइन तो हमारे पास दे रखी है two x minus three y is equal to zero, दूसरी लाइन हमारे पास दे रखी है five y plus two z is equal to zero. अब चूंकि ये सेंटर से पास हो रही है, सेंटर इन दोनों लाइन को क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा, राइट। तो हम जानते हैं कि ये माइनस का टू you हो जाएगा, राइट, एंड प्लस का थ्री we हो जाएगा is equal to zero. And जब इसको यहाँ रखेंगे तो सुनिए आएगा हमारे पास माइनस का फाइव we and minus का two w is equal to zero, right. Actually हम करना क्या चाह रहे हैं, हम यहाँ पे एक Sphere की इक्वेशन दे रखी है, राइट। हम इस Sphere की इक्वेशन निकालना चाह रहे हैं जहां पर ये दो कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, मतलब हमें यू वी डब्ल्यू और डी की वैल्यू चाहिए। उसके लिए हमारे पास यहाँ पे चार अलग अलग दे रखा है कि दो तो ये इक्वेशन दे रखी है और दो हमारे पास पॉइंट दे रखा है, राइट। तो अल्टीमेटली हमारे पास उद्देश्य ये है कि यू वी डब्ल्यू और डी की वैल्यू निकालें ताकि हम Sphere की इक्वेशन निकाल पाए, क्लियर है। तो इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा इसके सेंटर, अब ये बोल रहा है कि ये जो Sphere है इसमें ये Sphere हमारे पास क्या होगा, zero comma minus two comma minus four and ये पॉइंट दे रखा है two comma minus one minus one से क्या हो रहा है, ये पास हो रहा है। अब चूंकि ये Sphere, ये जो Sphere है ये इन दोनों इक्वेशन से पास हो रहा था, इन दोनों इक्वेशन को क्या करेगा, ये सेटिस्फाई करेगा, राइट। तो सेटिस्फाई करवा दीजिए, है ना। जब इसको सेटिस्फाई कराएंगे तो सबसे पहले बात करूंगा मैं at zero comma minus two comma minus four रखो इसके अंदर। जब रखोगे तो हमारे पास क्या आएगा, इसमें जीरो आएगा, फोर आएगा, सिक्सटीन आएगा एंड ये आएगा माइनस का फोर वी एंड माइनस का eight W plus D is equal to zero. तो सुन इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा four V plus eight W minus का D is equal to twenty. एक इक्वेशन हमारे पास ये आ जाएगी, राइट। ये इक्वेशन ये आ गई एक, अब एक और चाहिए, वो हमारे पास दूसरे पॉइंट से आ जाएगी। वो पॉइंट से क्या आ जाएगी सुनो, हमारे पास at two comma minus one comma minus one ये रखेंगे। तो जब ये रखेंगे तो हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, सुनिए आएगा four plus one plus one plus, सुनिए आ जाएगा हमारे पास, जब टू रखेंगे तो फोर यू हो जाएगा, ये रखेंगे तो माइनस का टू वी हो जाएगा, माइनस का टू डब्ल्यू हो जाएगा, प्लस का D is equal to zero, right. यहाँ से भी हमारे पास यू डब्ल्यू में एक इक्वेशन मिल जाएगी, राइट। तो ये चार इक्वेशन है, इन चारों को सॉल्व करके हम क्या करेंगे, सुनिए यहाँ पे U V and W and D की वैल्यू निकालेंगे। तो सुन मैंने आपको बता रखा है यहाँ पे जब आप सॉल्व करेंगे तो हमारे पास यू वी डब्ल्यू डी की वैल्यू आ जाएगी, यू की वैल्यू माइनस थ्री आएगी, वी की वैल्यू माइनस टू आएगी, डब्ल्यू की वैल्यू फाइव आएगी एंड डी की वैल्यू ट्वेल्व आएगी। ये सब वैल्यू उठा कर रखेंगे तो हमारे पास ये Sphere की इक्वेशन आ जाएगी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सुन सुन अगला क्वेश्चन दे रखा है कि a plane passes through a fix point A B C, है ना, हम एंड कट द एक्सिस। इसमें हमारे पास इस डायग्राम से इसको समझने की कोशिश करें तो यार ये प्लेन हमारे पास ये दे रखा है कि ये जो प्लेन है इसमें ये जो प्लेन है ये किससे पास हो रहा है, A comma B comma C से पास हो रहा है, राइट। और ये ए बी सी पे काट रहा है, ये ए पे काट रहा है, ये बी पे काट रहा है, ये सी पे काट रहा है और ये ओ पॉइंट है, राइट, है ना। ये बोल रहा है कि ये ए बी सी पे कट कर रहा है। Show that the locus of a centre of the sphere O A B C is this. ये बोल रहा है कि इसके जो सेंटर का लोकस होगा वो हमारे पास a by x plus b by y plus c by z is equal to two होगा, राइट। तो हम मानते हैं कि let the equation of plane is, हम क्या करते हैं, लेट Equation of Plane, है ना, जो ये प्लेन है ओ ए बी सी, है ना, हमने मान लिया कि प्लेन ओ ए बी सी की हमने इक्वेशन मान ली, क्या है, x upon alpha plus y upon beta plus z upon gamma is equal to one है। अगर ये है तो सुन इसका इंटरसेप्ट फॉर्म है तो हम जानते हैं कि अल्फा कोमा जीरो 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 हो जाएगा। ये सुनिए हमारे पास zero comma beta comma zero हो जाएगा। ये सुनिए हमारे पास zero comma zero comma gamma हो जाएगा और ये हमारे पास जीरो जीरो जीरो। अब सुन इसको कवर करता हुआ हमारे पास एक Sphere है, राइट, है ना, जो कि इन चारों पॉइंट से पास हो रहा है, क्लियर। ये हमारे पास एक Sphere है, क्लियर है। अब चूंकि ये Sphere इन चारों पॉइंट से पास हो रहा है तो इन चारों पॉइंट को क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगी, Sphere की इक्वेशन आ जाएगी। हम क्या करते हैं, let the equation of the sphere is, है ना, क्योंकि यहाँ पे हम इसकी Sphere की इक्वेशन मानेंगे, है ना, और चूंकि ये प्लेन है, अब देखो आपके बारे में हमने ये प्लेन अज्यूम किया, पर आपको एक क्वेश्चन में दे रखा है कि ये जो प्लेन है इस, इस पॉइंट से क्या हो रहा है, पास हो रहा है। तो ये जो पॉइंट है इस प्लेन की इक्वेशन को क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। तो right at A comma B comma C, इसको जब हम लिखेंगे तो इसमें मैं थोड़ा कलर चेंज करता हूं, तो यार हमारे पास ये क्या आ जाएगा, सुन, ये आ जाएगा A upon alpha B upon beta and C upon gamma is equal to one. सुन ये रिजल्ट है, आगे हम यूज करेंगे, राइट। अब हम मानते हैं कि let the equation of sphere is, सुन क्या करते हैं हम, let let equation of sphere is, हमने Sphere की इक्वेशन मान ली, है ना, इस क्या हो गया सुनिए, x square plus y square plus z square plus two u x plus two v y plus two w z plus d is equal to zero. अब हम जानते हैं ये जो Sphere ये चार पॉइंट से पास हो रहा है, ओ से, ए से, बी से एंड सी से, राइट, इन चारों से पास हो रहा है, राइट। तो this sphere is passing through, है ना। सो गिवन है, क्या गिवन है यहाँ पे कि ये जो Sphere है इन चारों पॉइंट से क्या हो रहा है, पास हो रहा है ना, that is alpha comma zero comma zero से, right, zero comma beta comma zero से, And zero comma zero comma gamma and zero zero. मैंने आपको बोला था एक क्वेश्चन इससे पहले मैंने बताया था, जो कि मैंने आपको बताया था कि zero zero and A zero zero, zero B zero and zero zero C. तो याद है उसकी इक्वेशन क्या आई थी हमारे पास, x square plus y square plus z square minus alpha x minus का बीटा वाई माइनस का गामा जेड, है ना, इज इक्वल टू जीरो। क्योंकि अब जीरो जीरो रखोगे तो डी जीरो हो जाएगा, फिर इसको यहाँ पे रखोगे अल्फा जीरो जीरो तो ये alpha square and two u alpha हो जाएगा, तो यू की value minus alpha beta alpha by two आएगी, वी की value minus beta by two आएगी, डब्ल्यू की value minus gamma by two आएगी। ये सब रखनी थी हमारे पास। अब हम जानते हैं इसका सेंटर, इसमें यहाँ पे इसका जो सेंटर है वो हम लिखेंगे, तो इसका जो सेंटर आएगा वो हमारे पास कितना आएगा, इसमें अल्फा बाई एक्स के कोफिशिएंट का आधा और माइनस है ना, तो माइनस अल्फा है, इसका आधा करेंगे तो अल्फा बाई टू और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। इसी टाइप से बीटा बाई टू एंड इसी टाइप से हमारे पास क्या होगा, ये गामा बाई टू हो जाएगा, राइट। अब हम जानते हैं हमें इसके सेंटर का लोकस निकालना, तो जब भी जिस पॉइंट का लोकस निकालना होता है उसको एक्स वाई जेड मान लीजिए, राइट। तो हम क्या करेंगे, सुनिए यहाँ पे अल्फा बाई टू को हम एक्स ले लेंगे, right, and beta by two को हम वाई ले लेंगे, right, and gamma by two को हम जेड ले लेंगे, राइट। तो सुनिए यहाँ पे हमारे पास अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू एक्स, बीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू वाई, एंड गामा की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, टू जेड। अब इसमें ये हमारे पास प्लेन दे रखा था, आपको याद हो, यहाँ पे अल्फा बीटा और गामा की वैल्यू उठा के रख दीजिए। जब इसकी वैल्यू रखेंगे तो सुनिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, मैं इसको यहाँ लिख रहा हूँ, है ना, इसको यहाँ लिख रहा हूँ, तो सुनिए आएगा हमारे पास ए अपॉन अल्फा की वैल्यू कितनी है सुनिए यहाँ पे टू एक्स है, plus B upon two y plus C upon two z is equal to one. Two को क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, जैसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा A x upon B y plus C z upon is equal to two, upon वाला टू उधर चला जाएगा। और यही आपको यहाँ पे क्या करना था, इसमें प्रूव करना था। तो यार इस तरह से बहुत इजीली यहाँ पे इसको आप प्रूव कर सकते हैं। अगर आपको एक कचरा समझ में नहीं आया हो तो आप ये यहाँ पे बिल्कुल सिस्टमेटिक लगा आप समझ सकते हैं। वो क्यों कहानी जो मैंने समझाई वही आपको यहाँ पे मैंने लिखा हुआ, नया कुछ नहीं है। इसमें इस क्वेश्चन का आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। The equation of sphere whose centre is origin and radius is five, तो क्या उसकी इक्वेशन होगी, और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देख के मुझे ये बताना है कि इसको सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे। इसमें लास्ट में मेरी प्लेलिस्ट आप देख सकते हो, जहाँ पर मैंने टू डी है, देन कॉनिक सेक्शन है, पोलर फॉर्म ऑफ कॉनिक है, एंड अभी मैंने थ्री डी स्टार्ट किया। पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आपको यहाँ मिल जाएगी। इसमें नया जो चैनल है उसमें जनरल एप्टीट्यूड के बहुत अच्छे वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, जो सी एस I net और गेट एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। वो प्लेलिस्ट आप यहाँ जाके देख सकते हैं। मेरा जो नया चैनल है जो कि C S I NET, GATE and I T exam के लिए बहुत ही हेल्पफुल है, उसको यहाँ जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, मतलब, एंड यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। धन्यवाद।